Hello friends, good morning. Today we are discuss about Nun Priest's Tale जो कि Geoffrey chaucer के द्वारा लिखा गया है। इन सारी नन प्रिस्ट टेल को डिस्कस करने से पहले मैं आप लोगों को Geoffrey chaucer के बारे में बता देती हूँ। Geoffrey chaucer जिन्हें फादर ऑफ इंग्लिश लिटरेचर कहा जाता है, क्योंकि थर्टी थर्टीन सेंचुरी में ये पहले राइटर थे जिन्हों जिन्होंने बहुत सारी नॉवेल, बहुत सारी रिसोर्ट स्टोरीज़, बहुत सारी पोइट्रीज़ लिखी थी। इनका बहुत बड़ा योगदान है इंग्लिश लिटरेचर के तरफ। इन सारी चीज़ों के बारे में पहले मैं थर्टीन सेंचुरी के बारे में डिस्कस कर चुकी हूँ, Geoffrey chaucer के एज के बारे में भी आप उसे देख सकते हैं। उसके बाद मैं आपके इनके इनके बारे में डिस्कस कर देती हूँ। Geoffrey chaucer का जन्म जो थर्टीन फोर्टी थ्री को होता है, ये बिलोंग करते हैं लंदन से। इनकी बहुत सारी पोइट्रीज़ को सराहा गया है, इंग्लिश लिटरेचर में बहुत बड़ा योगदान है। थर्टी और इनकी मृत्यु हो जाती है ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर फोर्टीन हंड्रेड को। उसके बाद ये जो नन प्रिस्ट टेल है वो एक कैंटरबरी टेल से ही लिया गया है। कैंटरबरी टेल जो कि एक ट्रेजेडी पार्ट है, उसी वक्त ये नन प्रिस्ट टेल लिखा गया था थर्टीन नाइन्टी में, थर्टीन हंड्रेड नाइन्टी में। और ये ये जो पोएम है वो एक नैरेटिव पोएम है एक्चुअली में, और sixteen hundred twenty six, sixteen hundred twenty six line का ये पोएम है। और ये जो है ये उस वक्त लिखा गया था जब कैंटरबरी टेल ख़त्म हुआ था, तो बहुत सारे पोएट एक साथ बैठे होते हैं और डिस्कस कर रहे होते हैं कि ये सारी पोएम, वो कहते हैं कि जो जितनी भी ट्रेजेडी पार्ट हम लोगों ने तो देख ली, बट अब हमें जो देखना है वो एक सिंपल सा हैप्पी एंडिंग देखना है और कुछ सबक दे ऐसी चीज़ें देखनी है। तो वो एक जब एक नन होते हैं वहाँ पे, वो एक कहानी को सुना रहे होते हैं, एक नैरेटिव कहानी को सुना रहे होते हैं। उसमें एक विडो औरत होती है। विडो औरत की दो बेटियाँ होती हैं, दो दोनों बेटियाँ दोनों बेटियाँ और, और उनकी जो माँ होती हैं वो एक छोटे से गांव में एक छोटे से कुटिया में रहा करती थी। और उस उनकी एक बिज़नेस भी थी मुर्गी पालन का, और वो जितने भी वो बिज़नेस करती थी मुर्गी पालन का, और उसी उनकी सात मुर्गियाँ थीं। सात मुर्गियाँ में जो सबसे फेमस मुर्गी थी चेंटरक्लियर। चेंटरक्लियर की सात मुर्गियाँ थीं, जिसमें सबसे फेमस सेम फेमस उनकी जो उसकी जो रानी थी वो पेट्रोलॉक थी। ये सारी चीज़ों को आप ये देख के समझ सकते हैं कि ये जो पोएम है वो एक फेबल बेस्ड पोएम है, जो कि मतलब जानवर के ऊपर पोएम लिखा हुआ है। सारी इमेजनरी चीज़ें इसमें दिखाई गई हैं। और इसकी उसके बाद चेंटरक्लियर, चेंटरक्लियर जो कि एक मुर्गा होता है, उसकी सबसे फेमस रानी पेट्रोलॉक होती है। चेंटरक्लियर बहुत अपनी वो उस रानी को, पेट्रोलॉक को बहुत प्यार करता है और उसकी सारी बातें मानता है, और उसके साथ जो जो होता है वो सारी बातें पेट्रोलॉक से ही जनरली शेयर किया करता था। तो चेंटरक्लियर एक रात को मतलब सो रहा होता है, तो उसी रात को वो एक ड्रीम देखता है। उस ड्रीम में उसे एक लाल सा जानवर दिखता है और बोलता है उसे वो पकड़ के ले जा रहा होता है, और वो बहुत ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहा होता है और उसकी नींद टूट जाती है, खुल जाती है। तो दूसरे ही दिन वो मतलब जो उसकी सबसे फेमस रानी जिसे वो सारी बातें शेयर किया करता था, उसे जाके ये सारी बातें बताता है कि मेरे साथ क्या क्या हुआ। तो वो बोलता है कि पता है पेट्रोलॉग, कल रात को मैंने एक बहुत डरावना सपना देखा जिसमें मुझे एक लाल सा जानवर जो बहुत भयानक दिख रहा था, उसने मुझे अपने दबोच के, अपने मुँह में दबोच के रखा था और मुझे ले जा रहा था। तो पेट्रोलॉग बोलती है तुम तुम ऐसे ही वरिड कर रहे हो, तुम्हें जनरली सीरियस नहीं लेना चाहिए। तो वो बोलता भी है कि शायद मेरे सपने में जो आया है वो मेरे लिए वार्निंग हो, शायद ऐसा हो। तो पेट्रोलॉग बोलती है नो नो ऐसा कुछ बात नहीं है। तो फिर वो समझाता भी है उसे कि आ, उसे समझाता भी है कि आ, क्यों एडम और ईव ने भी यही गलती की थी। वो रिलेट करता है कि आ, शायद मुझे कुछ गलतियाँ की सज़ा मिल रही हो। तो वो बोलता है कि फिर उसके पेट्रोलॉग उसे समझाती हैं कि ऐसा कुछ नहीं है, तुम रिलैक्स मारो। तो शाम तक वो सपना उसका सच भी हो जाता है, उसी उस सच हो जाता है। रीज़न बताते हैं आगे। उसकी उसकी जो जब वो शाम को घूम रहा होता है, पैटर्न जो चैंटिक्लर होता है वो घूम रहा होता है, उसी के सामने उसके सामने एक फॉक्स आता है, उसकी बहुत सारी तारीफ़ें कर रहा होता है, उसकी फैमिली बैकग्राउंड के लेके बहुत सारी तारीफ़ कर रहा होता है। और वो कहता है कि मैंने सुना है तुम्हारे जो फादर थे बहुत बड़े सिंगर थे और बहुत अच्छे गाते थे। तो चैंटिक्लर बोलता है कि या माय बहुत मेरे फादर जो थे बहुत अच्छे सिंगर थे। तो फॉक्स बोलता है कि तुम भी तो उनके कंपेयर में कुछ ना कुछ तो अच्छा गा ही लेते होगे। तो वो बोलता है कि हाँ क्यों नहीं, मैं सुना सकता हूँ। तो चैंटिक्लर उसी वक्त स्ट्रेट खड़ा होता है, अपनी सांसों को ऊपर करके कुछ बोलने के लिए तैयार ही होता है, रेडी ही होता है कि फॉक्स उसे अपनी मुँह के अंदर दबोच लेता है, उसे अपनी प्यारी चिकनी चपड़ी बातों करके उसे उसे दबोच के ले जा रहा होता है। और मुर्गी इतनी ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही होती है, उसकी जो मतलब चैंटिक्लर होता है वो इतना ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहा होता है कि इस, इसमें इस मतलब इस जो स्टैंजाज है उसमें डिस्कस किया गया है कि उतना ज़ोर से तो ट्रॉय को जब उनसे उनकी रानियों से छीना गया हो तो वो भी उतनी ज़ोर से नहीं रोई होंगी जितना ज़ोर से वो मुर्गा उस वक्त रो रहा था। इस पोएम में वो ट्रॉय की वो जो मतलब उनसे जो उनका साम्राज्य छीना गया था उसके बारे में भी डिस्कस किया गया है। तो उस चीज़ से ये मुर्गी के चिल्लाने को कंपेयर किया जाता है और उसे बहुत ज़ोर से दबोच के वो जो फॉक्स था उसे ले जा रहा होता और बहुत ज़ोर ज़ोर से चैंटिक्लर चिल्ला रही होती है। वो सारी उसकी चिल्लान को सुन के, उनकी चिल्लाते हुए आवाज़ को सुन के वो जो विडो औरत, उसकी दोनों दोनों बेटियाँ और उनकी जो सात मुर्गियाँ थीं वो भागी भागी बाहर आती हैं और वो देखती हैं कि फॉक्स जो है उसकी जो चैंटिक्लर का जो सबसे फेमस मुर्गा होता है, उसकी जो मतलब फेमस मुर्गा वो होता है उसको फॉक्स अपने गले में दबोच के ले जा रहा होता है। तो चैंटिक्लर चैंटिक्लर जो होता है वो थोड़ा चालाकी से फॉक्स को बोलता है कि तुम जब इतने चालाक हो, अपनी बातों से सबको रुझा सकती हो, तो क्यों ना तुम इन लोगों को भी समझा देती हो कि समझा देती कि आ, मैं इसे क्यों ले जा रहा हूँ। और उस वो वो उसे बहुत बहलाने फुसलाने की कोशिश में लग जाती है चैंटिक्लर तभी। और तभी चैंटिक्लर चैंटिकुलर जो होता है वो उसे छोड़ देता है। मतलब वो उसे मतलब सोचता है कि वो फॉक्स थोड़ा चालाक होता है बट मुर्गी उससे ज़्यादा चालाक होती है। और वो उसके जैसे ही वो मुँह खोलता है तो चैंटिकुलर दौड़ के पेड़ पे चढ़ जाती है। वो इतनी ज़ोर से जो दौड़ के पेड़ पे चढ़ती है और उसकी इतनी साँसें फूलने लगती हैं कि जो फॉक्स होता है वो नीचे खड़े होते देखते रह जाता है। वो आस में बैठे रह जाता है कि काश मैं उस मुर्गी को पकड़ पाता। और इस कहानी से हमें ये पता चलता है कि किसी भी चीज़ को हम लोग को ईज़ी नहीं लेना चाहिए कि कोई भी चीज़ अगर हमें अगर हमें वार्न कर रही होती है कि ये चीज़ गलत है तो वो शायद गलत ही हो। इसलिए हम हम, हमारी वार्निंग को पहले ही एक्सेप्ट कर लेना चाहिए और हमें वार्न हो जाना चाहिए। इस कहानी से हमें यही पता चलता है। Thank you friends.